हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आल आज मैं आपके लिए जो वीडियो लिका रहा हूँ देखिए एसल ग्रूप के ये दोनों शेर दिस टीवी एंड जी एंटर्टेन्मेंट एंटर्प्राइज़ दोनों में ऐसी बाहर आई आपको यकीन नहीं होगा कि ऐसी पैसों की बाहर आई है कि दो दिन से शेर लगातार दिस टीवी तो मोर देन 50% दो दिन में उचल चुका है बहुत ही जबरदस्त आज यानि की 1st November और कल 31 October और दोनों दिनों में ऐसा उचल देखने को मिला है सायद ही किसी शेर में ऐसा देखने को मिलता है अल्दो ये दोनों शेर काफी गिर गए चुके हैं काफी नीचे लेबल पे जा चुके हैं लेकिन अचानक ऐसे पैसों की बाढ़ आई है इन दोनों शेर्स में चरहां देखते हैं ऐसा क्या हुआ दो-चार दिनों में इन दोनों शेयर्स में और क्या कारण हो सकता है इसका उसको जानने के कोशिश करते हैं इस चोटे से वीडियो में और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूगर आपने तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया इस शेयर में बड़ी गिरावट देखने को मिली क्योंकि इस शेयर में गिरवी रखे वैयर बहुत सारे है प्रमोटर्स के इसलिए काफी गिरावट देखने को मिली फिलाल जो मैं देख पा रहा हूँ आज की डेट पर आठारा पस entitled के आसपास का जंप देखने को मिला यहां पर आप देख पा रहे हो कि ट्रेडट कॉंटिटी ओल्मोस्ट 6 करोड 17 लाग है लेकिन देलिवरी मात्र पैसा ट्लाग शेर्ट की है जो कि 10-10% के आस पास है यह हम जी हें एंटर्टेंडमेंट एंटर्प्रेजे की बात कर रहे हैं और वहीं पर आप देखो दिस टीव रुपे 45 पैसा है आप क्लियरली देखिए 16 रुपे 45 पैसे का हाइस ने बनाया तो यहां पर 30% से काफी उपर यह उचाल था 12 रुपे 75 पैसे पर ओपन वह था और अचानक इतना बड़ा जंप इसमें आ गया तो क्या रीजन है से ऐसे इतने बड़े जंप के तो आज लेकि कि मोर देन 8% है लेकिन 10% से नीचे की डिलिवरी देखने को मिली है तो यह दोनों आज भारी भर का मिनमेट ट्रेडिंग देखने को मिली है जी और डिस्टीवी के शेर में यह देखिए अगर मैं आपको टेक्निकल दिखाऊं तो देखिए यह शेर कल यह जी का शेर है कल ब देखें दो दिनों में यह 10 रुपे से सीधे पहले 12-13 रुपे गया फिर 12-13 रुपे सीधे 16 रुपे पार कर गया अब देखें कलिर लिए इतना बड़ा उच्छाल वह भी मातर दो दिनों में अब एक नजर इन दोनों शेर के फंडामेंटल्स देखते है देखिए जी कि अ आप देखिए 55% के प्रोमोटर होल्डिंग है नेकि 93% जो है शेर्स गिर्वी रखे हुए हैं यह दोनों काफी negativity फैलाते हैं अगर इतने ज्यादा शेर्स गिर्वी रखे होते हैं तो डर लगता है ऐसे शेर्स में जब होते हैं शेर्स गिर्वी रखे हुए अब एक नजर क परसेंट इन लास्ट टू सेशन्स अब देखिए भई और ग्रोथ चैलेंजेज कंपनी की पास हैं फिर भी जंप है और साथ के साथ एसल ग्रूप की डिस टीवी इंडिया यह भी पिछले दो सेशन में आपने देख लिए कितना उचल लिया है अब यहां पे इसका कारण इ कुर्ण की पैसा आरहा है कहीं से फंड इनक्यूज हो रहा है ऐसा माना जा रहा है अनलिस्ट सेड्स्पाइट दजिस था नेगितिव न्यूजक ना सार्प सर्ज जो शेर प्रियस में हुआ है। उसका का कारण फ्रेस फंड इन को देखा जा रहा है hopes of fresh fund infusion कोई भई उमीद की किरण दिख रही है इन shares को जैसा कि आपने देखा yes bank में जो 1.2 billion dollar की उमीद की किरण और उसी तरीके से यहां पे भी एक fresh fund infusion जो है वो shares को उपर की तरब धकेल रहा है और आपने देखा होगा कि किस तरीके से जी entertainment enterprises का reported muted 1.2% year on year revenue growth बहुत ही कम revenue growth दिखाया था इन्होंने और profit after tax भी बहुत हलका सा कितना 3.8% से grow करता है और 530 करोर के आस पास तक तो यहां पे अगर आप देखें growth challenges बहुत जादा है promoter के pleasure जो मैंने आपको देखें वो बहुत जादा है तो यह सारी चीज़े होने के बावजूद इस share म venture इसका major promoter देखें सिक्वेटर media services limited यहां पे promoters ने खूब सारे even SL media venture ने तो 100% shares जो है गिरवी रखे हुए SL corporate इने 100% shares गिरवी रखे हुए उसी तरह के साब डिश्टीवी के shares देख लीचे direct media distribution venture private limited जिसकी 22% की holding है उसने अपने 94.6764% जो shares गिरवी रखे हुए इवन Vena investment private limited ने भी अपने 99.89% shares गिरवी रखे हुए और साथ के साथ world crest advisor ने भी अपने 100% shares गिरवी रखे हुए यही तो जो यह गिरवी रखे हुए shares का यही डर बहुत बढ़ा होता है तो मैं तो कहूंगा यह कितनी भी share उचल जाए एक retail investor को यहां पे नहीं फसना क्योंक TV कितना अच्छा क्योंना हो लेकिन यह गिरवी रखे हुए share अपने आप में एक बड़ा डर है चलिए fresh fund आ भी जाता है यहां पे लेकिन company अपने गिरवी रखे हुए share को कब तक छुड़ाएगी अगर मैं डिस्टीवी के आपको fundamental दिखाऊं तो देखे 3000 करोड की market capitalization है company के उपर 2700 करोड का debt है देखे मैं positive चीजे भी बताता हूँ चीजे अच्छे stocks है लेकिन यहां पे इन दोनों stocks पे jump आपको देखने को मिल रहा है लेकिन खतरा मंदरा रहा है सारी चीजे देखी आप यहां पे return on capital लेकिन तो आप देख पार हो लेकिन यह debt बहुत बड़ा number है अगर मैं profit and loss के number यहां पे देखू नो doubt यहां पे revenue आपका लगातार आपको बढ़ता हूँ दिख रहा है sales में लेकिन profit भई कहा profit है देखे 400 करोड 400 करोड 100 करोड यह loss बीच में थोड़ा profit आया फिर से इतना बड़ा बड़ा loss क्यों जाना है इस company की तरफ भई इतना loss है तो चाहे कितना भी उचले share हमें क्या करना है यहां तो company lossy loss दिखा रही है numbers में उसी तरीके से जी entertainment enterprises की ओर आते है तो यह profit दिखाती है company लेकिन 2018-2019 दोनों में profit में काफी कमी देखने को मिलिया although 2017 में बड़ा profit देखने को मिला था अब एक नजर technical पर आईए जी के technical पर अगर मैं परासा ही होता होता आपको यकीन नहीं होगा यहां पर अभी इसने 190 रुपे के आसपास का low बनाया यह अक्टूबर एक की बात है बिल्कुल low बनाया उसके वाद share धीरे धीरे उपर गया और मुझे लगता है कि भीया यह जहां तक गया यहीं तक यह एक strong resistance point है आप देखते यहां पर 120 के level पर August 2015 उसके बाद गिरता जा रहा है 200 day moving average से दिखे बिल्कुल नीचे है 50 day exponential moving average मतलब stock में strength आई नहीं आप जी के share को देख लीजिए तो हमारा तो वही मानना है भाई एक बार death cross बन गया तो stock मैं भाई अब entry नहीं करनी है भाई entry वाला stock नहीं होगा stock weakness वाला ह या sell करके कमा रहे हो तो कमा लो लेकिन entry profit buying करने के काम का नहीं है यह देखे जब तक stock नीचे जाता है 200 day moving average से डर बना रहता है बही बिल्कुल डर बना रहता है अगर गिर के 200 day moving average का support ले रहा वहां से उपर आ रहा है तब तो positivity है लेकिन ऐसे मैं तो डर बना रहता है और कार investor देखूं जी मैं promoter देखिए promoter बहुत है LIC है बड़ा promoter अधिति बर्ला सन लाइफ है ICICI Prudential है Vanguard International है यह सब मेरा एसेट large cap fund है यह सब इसमें बड़े-बड़े शेर होल्डर जरूर है लेकिन क्यों बही क्यों एक retail investor को नहीं फंस नहीं जीजों में और दूसरा आप देख prices के डिस्टी वी जो की जबर्दस्त उचाल रहें देखा रहे हैं और यहां पर उसका कोई कारण नहीं है कारण बस fresh fund infusion की होप है बस चलिए फिलाल मैं wind up करता हूँ वीडियो को और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगाओगा आपके पास कोई information और दोने share कि अ करता हूँ